सब्सक्राइब करिए HiFi Study चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
Hello friends, welcome back HiFi Study, changing the way of education. दोस्तों आज जो हम मैथ के सेशन में डिस्कस करेंगे वो अपना पांचवा मॉडल पेपर डिस्कस करेंगे और पूरा अंत तक वीडियो को वॉच करना। जो भी डाउट है आपका वो 110% यहाँ से एंड होकर जाएगा। जो कुछ आपको नहीं समझ में आता है या जिस टाइप के क्वेश्चन में आपको दिक्कत है उस टाइप के क्वेश्चन भी यहाँ पर बताए जाते हैं। कहने का मतलब पूरे मिक्स क्वेश्चन यहाँ पर कराए जाते हैं। बस आपको बहुविकल्पी नहीं कराए जाते हैं, केवल आपको लेंथी क्वेश्चन बताए जाते हैं। बहुविकल्पी क्वेश्चनों का अगर आपका दोस्तों कोई डाउट है तो आप सिंपल प्लेलिस्ट में चले जाएं, वहां पर टोटल 110 या 112 मैथ की क्लासें केवल सेकेंड सेमेस्टर की अपलोड हैं चैप्टर वाइज। आपका अगर किसी भी चैप्टर में कोई डाउट है तो आप वहां से देख सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं दोस्तों केवल आपको उन्हीं क्वेश्चन बताता हूँ जिसमें कैलकुलेशन थोड़ा सा तेज होती है, थोड़ा सा लेंथी होते हैं, क्योंकि जो क्वेश्चन आसान, अब जैसे क्वेश्चन पेपर में आ जाएगा कि सबसे छोटी पूर्ण संख्या है, तो अब ये भी अगर आपको बताने की ज़रूरत है मॉडल पेपर में तो आप बताइए। ये आपको पता होगा, मैंने नंबर वाली क्लास में बताया था कि सबसे छोटी पूर्ण संख्या जीरो होती है, प्राकृतिक एक होती है। ये मैंने सब चीज़ें दोस्तों आपको बताई थी वहाँ पर। तो आशा करते हैं वो सब चीज़ें आपको ध्यान में होंगी। स्टार्ट करेंगे दोस्तों पहले क्वेश्चन से। उससे पहले जितने भी साथी हैं वीडियो को एक बार शेयर कर देंगे और अगर उनको अच्छा लगे तो लाइक भी कर देंगे। देखिए पहला क्वेश्चन कह रहा है, पाँच वर्ष पहले मेरी आयु अपने पुत्र की आयु की तीन गुनी थी, दस वर्ष बाद मेरी आयु पुत्र की आयु की दो गुनी हो जाएगी, बताइए आज मेरी आयु कितनी है। ठीक है ना। यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन की मेन इंपॉर्टेंट मैंने कई बार आपको बताया है, मेन इंपॉर्टेंट क्या होता है, लैंग्वेज होता है। अगर आपने क्वेश्चन की लैंग्वेज को पकड़ लिया कि क्वेश्चन कह क्या रहा है और इसमें हमको पूछा क्या गया है, तो आप क्वेश्चन को सिंपल मेथड से निकाल सकते हो। क्वेश्चन पढ़िए, कहा गया यहाँ पर मैं और मेरे पुत्र, कहने का मतलब मैं यानी पिता और मेरा पुत्र, दो लोगों की बात की गई है। और कहा गया कि पाँच वर्ष पहले मेरी आयु, मेरी मतलब मेरी, देखिए क्वेश्चन अपने ऊपर लीजिए, पाँच वर्ष पहले मेरी आयु, तो यहाँ पर दोस्तों आयु तो पता है नहीं भाई, नहीं पता ना, तो मैं यहाँ पर आयु मान सकता हूँ। मैं मानूंगा कि पुत्र की आयु क्या हो जाएगी, यहाँ पर दोनों लोगों की आयु नहीं पता, मैं मानूंगा, माना पुत्र की आयु क्या हो जाएगी भाई, माना पुत्र की आयु मैंने एक्स मान लिया, पुत्र की आयु मैंने एक्स मान लिया, तो पिता की आयु मैंने वाई मान सकते हैं, ठीक है ना, पिता की आयु मैं वाई मान लूँ, चलिए पिता की आयु मैंने वाई मा-, वाई मान लिया, कोई दिक्कत यहाँ तक भाई किसी भी साथी को, ठीक है ना, वाई मान लिया। अब देखिए प्रश्नानुसार चलिए, प्रश्नानुसार चलिए और क्वेश्चन क्या कह रहा है उसके अकॉर्डिंग चल लेंगे और अच्छे से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे।
मैंने पिता की उम्र मानी y और पुत्र की उम्र मानी मैंने x। अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा, क्वेश्चन कह रहा दोस्तों पाँच वर्ष पहले। तो ये बताओ दोस्तों पहले की बात की गई, इसका मतलब क्या होता है? मैंने बताया था कि एज प्रॉब्लम वाले क्वेश्चनों में जब कभी पहले की बात करेगा तो माइनस होता है, तो कहने का मतलब माइनस हो जाएगा। ये दोस्तों हो जाएगा मेरा x माइनस का फाइव दोनों में, और ये हो जाएगा y माइनस का फाइव। कहा गया पाँच वर्ष पहले मेरी आयु, मेरी मतलब मैं पिता की आयु, मेरी आयु पुत्र की आयु की तीन गुनी थी। पुत्र की आयु यही तो है भाई एक्स वाली, पुत्र की आयु की तीन गुनी थी। बस अब इसको सॉल्व करेंगे, ये हो जाएगा दोस्तों मेरा थ्री एक्स और पाँच तिया हो जाएगा पंद्रह बराबर का y माइनस के पाँच। ये हम समीकरण बनाएंगे तो ये हो जाएगा थ्री एक्स, ये y प्लस में इस तरफ आएगा माइनस में बराबर, इस तरफ बच गया माइनस के पाँच और ये माइनस के पंद्रह उस तरफ गया तो प्लस के पंद्रह हो गया। कहने का मतलब दोस्तों हो गया three minus y, three x minus के वाई बराबर का दस। समीकरण नंबर एक बन गया। बोलो कोई दिक्कत यहाँ तक भाई? समीकरण नंबर क्या बन गया दोस्तों, एक बन गया। क्या बन गया? थ्री एक्स माइनस के वाई समीकरण नंबर क्या बन गया, एक बन गया है, ठीक है ना। अब देखिए, अब दोस्तों दूसरे क्वेश्चन क्या कह रहा, दूसरा अब देखिए कह रहा दस वर्ष बाद। अब दोस्तों बात की गई बाद की, बाद की बात की गई नहीं, बाद का मतलब प्लस होता है भाई, मैंने बताया था। तो दस वर्ष बाद, तो अब देखिए दस वर्ष बाद कह रहा पुत्र की आयु की दो गुनी हो जाएगी, मतलब मेरी आयु यानी पिता की आयु पुत्र की आयु की दो गुनी हो जाएगी दस वर्ष बाद, यानी दोनों में दस दस क्या करेंगे दोस्तों, जोड़ देंगे, यानी ये हो जाएगा x प्लस का टेन बराबर का हो जाएगा y प्लस का टेन, x प्लस का टेन बराबर y प्लस का टेन। यहाँ पर मैंने पाँच पाँच लेस किया था क्योंकि पाँच वर्ष पहले की बात कर रहा, यहाँ दस दस वर्ष मैंने जोड़ा था क्योंकि बाद की बात कर रहा। x plus ten y plus ten, और जो पिता की उम्र है वो पुत्र की उम्र की क्या हो जाएगी, दो गुनी हो जाएगी। तो लो भैया मैंने दो गुनी यहाँ पर कर दिया, ठीक है ना। मैंने यहाँ पर दोस्तों दो गुनी क्या किया, कर दिया। यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स प्लस का यहाँ हो जाएगा टेन, दस दूनी बीस, बराबर का हो जाएगा y प्लस का टेन, y प्लस का क्या हो जाएगा टेन हो जाएगा। ये यहाँ पर जोड़ेंगे तो आ जाएगा टू एक्स, y इधर आ जाएगा माइनस में, उधर बचा आपका दस और माइनस के हो जाएगा बीस, तो ये हो जाएगा टू एक्स माइनस के वाई बराबर माइनस के दस, समीकरण नंबर दो हो जाएगा। टू एक्स माइनस के वाई बराबर के दस, समीकरण नंबर दोस्तों क्या हो जाएगा, ए दो हो जाएगा। अब समीकरण एक और दो को घटाने पर मैं घटा लेता हूँ, समीकरण एक और दो को क्या हो जाएगा दोस्तों, घटाने पर, ठीक है ना। ये मैं घटाने लेता हूँ, घटाए लेता हूँ समीकरण एक और दो को। एक क्या था मेरा थ्री एक्स माइनस का थ्री एक्स माइनस के वाई बराबर का था दस, और दूसरा मेरा क्या था टू एक्स माइनस के वाई बराबर के माइनस के दस। अब घटाते हैं तो नीचे वाले के चिन्ह बदल जाते हैं, ये प्लस ये माइनस, ये माइनस ये प्लस, और ये माइनस तो ये प्लस हो गया। देखिए यहाँ y से y क्या हो गया, कैंसिल हो गया भाई, एक प्लस एक माइनस। थ्री एक्स से टू एक्स जाएगा तो x बराबर दस दस हो गया बीस, x बराबर दोस्तों बीस आ गया, और बीस आया क्या, पुत्र की आयु आई है। अब हमको ना पिता की आयु पता करनी है, पिता की आयु। तो पिता की आयु पता करने के लिए जो x का मान आया है इसको दोस्तों आप किसी भी समीकरण में रख लीजिए। मैं इसका मान समीकरण एक में रखता हूँ, ठीक है ना। तो समीकरण एक मेरा था क्या, यहाँ था दोस्तों थ्री एक्स माइनस के वाई बराबर के दस। अब हम इसमें x बराबर बीस रखेंगे तो यहाँ पर रखेंगे तीन गुणे का बीस माइनस के वाई बराबर का हो जाएगा दस, बीस तिया हो जाएगा साठ माइनस के वाई बराबर का दस, ये साठ प्लस में उस तरफ जाएगा माइनस में, माइनस के वाई बराबर दस माइनस के साठ, तो माइनस के वाई बराबर माइनस के पचास, माइनस से माइनस कैंसिल, वाई बराबर पचास हो गया। वाई बराबर दोस्तों क्या हो गया, पचास हो गया। वाई क्या था, वाई था मेरी पिता की आयु और एक्स क्या था मेरी पुत्र की आयु। तो पुत्र की आयु आ गई बीस वर्ष और पिता की आयु आ गई पचास वर्ष। यही मेरे क्वेश्चन का सही जवाब है, यही मेरे क्वेश्चन का दोस्तों सही जवाब है, ठीक है ना। नोट कर सकते हो। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंचेंगे, क्लियर। देखिए कुछ साथी कहने सर थोड़ी सी स्पीड बढ़ाइए, तो भाई स्पीड बढ़ाकर किसी चीज़ को गलत नहीं करना है हमें, हमें थोड़ा सा टाइम देकर इन क्वेश्चनों को पढ़ना है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा टाइम आप भी दिया करिए, नहीं अगर थोड़ा सा प्लस माइनस भी कहीं से अंतर हो जाता ना तो पूरे क्वेश्चन की वाट लग जाती है भाई। तो याद रखना। अगले क्वेश्चन पे दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन, ठीक है ना। यहाँ तक भाई देखिए ऐसे क्वेश्चन मैं प्रत्येक मॉडल पेपर में क्यों आपको कराता हूँ, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन पेपर में आने के आसार हैं, ऐसे क्वेश्चन पेपर में आ सकते हैं, ठीक है ना। क्योंकि पेपर का लेवल थोड़ा सा अप ही भैया रहने वाला है जहाँ तक उम्मीद है, ठीक है ना। वैसे हमें पूरा कंफर्म नहीं है, लेकिन जहाँ तक उम्मीद है कि पेपर का लेवल थोड़ा सा अप ही रहने वाला है, ठीक। तो देखिए दूसरा क्वेश्चन दोस्तों मेरा क्या कह रहा है, आज का सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा तो अब यहाँ पर हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन कह रहा सोलह एक्स स्क्वायर प्लस का फोर वाई स्क्वायर का मान आपको बताना है यदि फोर एक्स माइनस के टू वाई बराबर एट तथा एक्स वाई बराबर दो हो तो, ठीक है ना। देखिए अब हम इसको दोस्तों क्या कह सकते हैं, इसको ये कह सकते हैं, और मैंने आपको कई बार ऐसे क्वेश्चन में बताया है कि जब डिफरेंस चिन्ह होते हैं, जब एक स्थान पर प्लस एक स्थान पर माइनस होता है और उसका घात दो होता है तो कौन सा फार्मूला लगाते हैं, ए माइनस बी वाला, यानी इसको हम क्या कह सकते हैं, इसको कह सकते हैं four x minus two y का होल स्क्वायर कह सकते हैं ना, और ये बन गया ए माइनस बी का whole square. A minus B का होल स्क्वायर क्या होता है क्या, A square plus B square plus का हो गया मेरा बी स्क्वायर और माइनस का होता है टू ए बी, यानी दो गुणे ये हो गया फोर एक्स और गुणे हो गया मेरा टू वाई, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए इसका मान है four x minus two y बराबर आठ, तो ये हो जाएगा दोस्तों मेरा आठ का वर्ग बराबर फोर का चार चौके सोलह एक्स स्क्वायर प्लस का दो दूनी चार वाई स्क्वायर माइनस दो चौके आठ और आठ दूनी हो गया सोलह, ये हो गया सोलह एक्स वाई, ठीक है ना। अब क्या करेंगे, आठ का स्क्वायर होता है चौंसठ बराबर ये हो गया सोलह एक्स स्क्वायर प्लस का फोर वाई स्क्वायर और देखिए माइनस, अब ये दोस्तों हो जाएगा सोलह, एक्स वाई बराबर दिए हैं दो, तो हम सोलह और गुणे क्या कर देंगे, दो कर देंगे, सोलह दुन्ना बत्तीस, ये बत्तीस माइनस में इधर आएगा प्लस में, यानी हो जाएगा चौंसठ प्लस का ये आ गया बत्तीस, ठीक है ना, ये आ गया मेरा बत्तीस, ये माइनस में था इधर प्लस में, क्योंकि सोलह दुन्ना क्या होता बत्तीस, ये इधर प्लस में आ गया और बराबर इस तरफ क्या बच गया सोलह एक्स स्क्वायर प्लस का फोर वाई स्क्वायर। ऐड कर लेंगे, चार दो हो गया छः और चार छः तीन हो गया नौ, छियानबे आ गया मेरे इस क्वेश्चन का सही जवाब, यानी इसका मान क्या आ गया नाइन्टी सिक्स आ गया, नोट कर सकते हो। सोलह x square plus four y square का मान छियानबे आ गया भाई, नोट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंचते हैं, ठीक है ना, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग पहुंचेंगे। चलिए भाई अगला क्वेश्चन, ठीक है ना, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग और उसको लगाने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन तीन नंबर क्वेश्चन देखेंगे, उसको लगाएंगे हम लोग। देखिए तीन नंबर दोस्तों क्वेश्चन मेरा क्या कहा गया है, तो कहा गया एक गांव की जनसंख्या, एक गांव की जनसंख्या, एक गांव की जनसंख्या हमको दिया गया है, पॉपुलेशन बताया गया है कितनी है एक गांव की जनसंख्या, five x square plus two x minus का eight, five x square plus का टू एक्स माइनस का एट है, ठीक है ना। और क्वेश्चन आगे क्या कहा गया, क्वेश्चन कहा गया गांव में महिलाएं, महिलाएं इतनी है भैया, महिलाएं दिया गया है, महिलाएं कितनी है, तो महिलाएं four x square plus x minus का three, four x square plus का एक्स माइनस के थ्री हैं, तथा तथा शेष पुरुष हैं, तथा शेष क्या हैं, पुरुष हैं, शेष पुरुष हैं। तो क्वेश्चन पूछा गया पुरुषों की संख्या बताओ, पुरुषों की संख्या बताओ, पुरुषों की संख्या बताओ। क्वेश्चन पूछा है पुरुषों की संख्या बताओ। क्वेश्चन में फिर से पढ़ देता हूँ। क्वेश्चन कहा गया एक गांव की जनसंख्या फाइव एक्स स्क्वायर प्लस के टू एक्स माइनस के एट है। यदि गांव में महिलाएं फोर एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स माइनस के थ्री हैं, जो बचा वो हमारे पुरुष हैं। तो पुरुषों की संख्या हमको दोस्तों बताना है, पुरुषों की संख्या बताना है। तो देखिए जो गांव है, ये मान लिया मैंने एक गांव है, लेकिन गांव की कुल जनसंख्या बताया गया कितनी, five x square plus two x minus के एट। ये गांव है, गांव में बताया गया केवल दो ही लोग हैं, एक तो महिलाएं हैं, एक तो पुरुष हैं। अगर मैं मान लूं ये मेरा एक टोटल गांव है, इस गांव में गांव की जनसंख्या मैंने माना दस है और मैंने कहा कि यहाँ पर फीमेल फीमेल पाँच हैं, तो मेल कितने हो जाएंगे आप कैसे बताओगे? तो कहोगे सर अगर मैं दस से पाँच घटा दूं तो पता चल जाएगा कि मेल भी हमारे पाँच हैं। कहने का मतलब दोस्तों अगर कुल जनसंख्या से हम, तो देखिए क्या करेंगे दोस्तों, जो गांव की जनसंख्या है उसकी जनसंख्या महिलाओं की घटा देंगे, जो बचेगा शेष पुरुष बचेंगे। तो चलिए देखिए कैसे लगाते हैं, ठीक है ना। बहुत इजी क्वेश्चन था दोस्तों, आप लोगों को आंसर भी दे रहे हैं सभी लोग अच्छे से। देखिए ये पूरी जनसंख्या मेरी दोस्तों क्या है, फाइव एक्स स्क्वायर, ये कुल जनसंख्या है, प्लस के टू एक्स माइनस के एट। अगर इसमें से हम महिलाओं की जनसंख्या घटा दें, क्या घटा दें, फोर एक्स स्क्वायर प्लस के एक्स और माइनस के थ्री, अगर ये घटा दे तो जो बचेगा वो हमारे पुरुष की जनसंख्या बचेगी। तो घटाते वक्त नीचे वाले के चिन्ह बदल जाते हैं, ये माइनस है तो ये प्लस, ये प्लस है तो ये माइनस, ये प्लस है तो ये हो जाएगा माइनस, ठीक है ना। फाइव एक्स स्क्वायर से फोर एक्स स्क्वायर चला जाएगा तो एक्स स्क्वायर बच जाएगा। यहाँ टू एक्स से अगर एक्स चला जाएगा तो एक्स बच जाएगा। यहाँ दोस्तों आठ है, यहाँ पर है तीन, तो माइनस के क्या बच जाएगा, पाँच बच जाएगा। यही पुरुषों की संख्या हो जाएगी, ठीक है ना, नोट कर सकते हो। पुरुषों की संख्या यही हो जाएगी, एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स माइनस का फाइव दोस्तों हो जाएगी पुरुषों की संख्या। तीन क्वेश्चन हो चुके हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंचेंगे, नोट कर सकते हो इस क्वेश्चन को, फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है ना। चलिए चलिए अगला क्वेश्चन भाई देखते हैं, चार नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ तक भाई सबको समझ में आया है ना, ठीक है। देखिए चार नंबर क्वेश्चन दोस्तों मेरा क्या कह रहा है, चार नंबर क्वेश्चन, तो चार नंबर क्वेश्चन कह रहा है चार ग्यारह सोलह पंद्रह, चार ग्यारह सोलह पंद्रह बारह पाँच सात, बारह पाँच सात नौ, और उसके बाद दस की माध्यिका बताओ। दस की माध्यिका आपको बताना है, माध्यिका बताओ। लगाइए क्वेश्चन। ऐसा क्वेश्चन एक इस बार पेपर में भी आया था, ठीक है ना। चार ग्यारह सोलह पंद्रह बारह पाँच सात नौ दस की माध्यिका आपको बतानी है। तो दोस्तों मैंने सबसे पहले आपको एक बात बताई थी कि अगर आंकड़े इस क्रम में लिखे होते हैं तो आंकड़ों को हमको व्यवस्थित करना पड़ता है, चाहे आप आरोही क्रम में लिख लो चाहे आप अवरोही क्रम में लिख लो, यानी चाहे बढ़ते क्रम में लिख लो चाहे घटते क्रम में लिख लो। तो मैं आरोही क्रम में लिखता हूँ, आरोही मतलब बढ़ते क्रम में। तो उस बढ़ते क्रम में लिखेंगे तो जाहिर सी बात सबसे पहले छोटी संख्या, हाँ भाई सबसे पहले छोटी संख्या चार, चार से छोटी कुछ है नहीं है तो सबसे पहले चार, चार से बड़ी दोस्तों क्या है, चार से बड़ी है पाँच, तो ये हो गया पाँच, पाँच से बड़ी सात तो ये हो सात, फिर है नौ, फिर है दोस्तों दस, ये हो गया। अब दस के बाद मेरी है ग्यारह, ग्यारह के बाद है बारह, और बारह के बाद है मेरी पंद्रह, पंद्रह के बाद है सोलह। तो अब इतना काम करने के बाद जरा हम एक बार काउंट कर लेंगे कि जितने क्वेश्चन में नंबर हैं क्या उतने नंबर हमने यहाँ पर लिखा है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, कितना हो गए, दो दो चार दो छः दो आठ एक नौ। तो क्या मैंने नीचे भी नौ लिखे हैं भाई, दो दो चार दो छः दो आठ एक नौ लिखे हैं। तो कहने का मतलब नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने हैं, नौ हैं, और जो कि है क्या मेरी एक विषम संख्या है। नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने हैं, नौ हैं, जो कि है क्या मेरी एक विषम संख्या। जब नंबर ऑफ कैंडिडेट दोस्तों मेरी विषम संख्या होती है, एक ऑड नंबर होती है, तो फार्मूला माध्यिका बराबर क्या होता है, तो माध्यिका बराबर होता है एन प्लस वन बाई टूवा पद, एन प्लस वन बाई टूवा पद। तो दोस्तों यहाँ पर एन की वैल्यू है नौ और नौ प्लस वन हो जाएगा, नौ प्लस वन बटे का टूवा पद, यही तो हो जाएगा ना। बोलो कोई दिक्कत नहीं, बहुत इजी क्वेश्चन है। नौ में एक जोड़ेंगे दस, दस और बटे हो जाएगा दो, पांचवा पद आ जाएगा। क्या आ जाएगा, पांचवा पद। तो पांचवा पद चाहे पीछे से गिन लीजिए चाहे आगे से गिन लीजिए, जो आएगा वही आंसर। एक दो तीन चार, पांचवा पद क्या है, दस है। तो माध्यिका बराबर दोस्तों क्या आ जाएगी, माध्यिका बराबर आपकी दस आ जाएगी। इस क्वेश्चन का परम सत्य आंसर नोट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंच गए, ठीक है ना, नोट कर सकते हो। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग पहुंचते हैं, देखते हैं क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है और उसको लगाने का हम लोग प्रयास भी करेंगे, ठीक है ना। चलिए भाई, चलिए देखते हैं अगले नंबर क्वेश्चन को। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है उसको लगाएंगे अच्छे से, पांच नंबर क्वेश्चन को। देखिए ऐसे क्वेश्चन भाई आपके पेपर में आ सकते हैं, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, केवल आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही बताए जा रहे हैं। पांच नंबर दोस्तों मेरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, पंद्रह ब्रैकेट में y माइनस के फोर, उसके बाद है माइनस के टू, ब्रैकेट में आपका y माइनस के नौ, फिर है आपका प्लस का फाइव, प्लस का फाइव और y प्लस का सिक्स, y प्लस का six is equal to zero.
इसको आपको लगाना है, ठीक है ना, इसको दोस्तों आपको लगाना है। तो कैसे आप लोग इसको लगाओगे, देखिए मैंने बताया था जब ब्रैकेट के बाहर कोई नंबर होता है विदाउट किसी मार्क के, भाई यहाँ पर देखो कोई चिन्ह नहीं, यहाँ पर कोई चिन्ह नहीं, यहाँ पर कोई चिन्ह नहीं, तो हम उसका अंदर के पदों से मल्टीप्लाई करा देते हैं। ये मैंने करा दिया, ठीक है ना। पंद्रह का वाई से करेंगे तो पंद्रह वाई यहाँ प्लस यहाँ माइनस, विपरीत मतलब माइनस, पंद्रह चौके कितना हो गया, साठ हो गया। माइनस के दो का प्लस के टू वाई से करेंगे तो माइनस के two y, minus minus plus नौ दुन्नी हो गया अट्ठारह, प्लस का पाँच से करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच वाई और प्लस प्लस छः पंचे हो गया तीस बराबर का जीरो, ठीक है ना। अब देखिए अब हम यहाँ पर वाई वाई वालों को जोड़ सकते हैं, ये पंद्रह वाई प्लस में, ये टू वाई माइनस में, ये पंद्रह पाँच वाई प्लस में, तो पंद्रह पाँच बीस, बीस में तो हो गया बीस में से दो जाएगा अट्ठारह वाई, अट्ठारह वाई माइनस का साठ प्लस का अट्ठारह प्लस का तीस, तीस दस चालीस, साठ अड़तालीस, माइनस के साठ, माइनस के साठ और प्लस के अड़तालीस, ठीक है ना, बराबर का दोस्तों कितना बच गया मेरा, जीरो बच गया। क्या करेंगे भाई साहब यहाँ, अब यहाँ पर इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये हो जाएगा भाई अट्ठारह वाई, ये माइनस ये प्लस, तो माइनस का कितना बच जाएगा, बारह बच जाएगा। अड़तालीस में से साठ, साठ में से अड़तालीस घटाओगे माइनस के बारह, बराबर का जीरो। वाई का मान निकालना है, ये माइनस में उस तरफ जाएगा प्लस में, तो इधर बच गया भाई अट्ठारह वाई बराबर उस तरफ चला गया हो गया बारह, वाई बराबर क्या आ जाएगा बारह और बटे में आ जाएगा अट्ठारह, दो तीस कितनी बार छः से जाएगा, छः दुन्नी बारह और छः त्रिक अट्ठारह, दो बटे तीन आपके क्वेश्चन का क्या आ गया, सही जवाब आ गया। दो बटे तीन आपके क्वेश्चन क्या क्या आ गया, सही जवाब आ गया। अच्छा ये समीकरण था ना, इसीलिए मैंने चर का मान निकाला, क्योंकि भैया देखो बराबर का चिन्ह लगा है, इधर भी कुछ है उधर भी कुछ, यानी दोनों पक्ष हैं और चर अचर इंक्लूड है, कहने का मतलब ये समीकरण है। तो y बराबर आ गया दो बटे तीन मेरे क्वेश्चन का सही जवाब। नोट कर सकते हो, फिर छः नंबर क्वेश्चन पे बढ़ेंगे, ठीक है ना, नोट कर सकते हो दोस्तों, फिर छः नंबर क्वेश्चन पे बढ़ेंगे, क्लियर है ना। चलिए फिर भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं और उसको लगाने का हम लोग क्या करेंगे, प्रयास करेंगे, ठीक है, ओके। पांच क्वेश्चन हो चुके हैं, अब छह नंबर क्वेश्चन देखते हैं और उसको लगाएंगे हम लोग। समझ में आप लोगों की आ रहा है तो भाई लाइक कर सकते हो वीडियो को, ठीक है ना। लिखा है x plus one by x, x plus का वन बाई एक्स बराबर का छः, तो एक्स क्यूब, तो एक्स क्यूब प्लस का वन बाई एक्स क्यूब का आपको मान बताना है, इसका मान बताना है। X plus one by x बराबर का छः, तो एक्स क्यूब प्लस का वन बाई एक्स क्यूब का दोस्तों आपको मान बताना है। तो हम एक्स क्यूब प्लस का वन बाई एक्स क्यूब इसको क्या कह सकते हैं, कई बार क्वेश्चन बताया, तो इसको दोस्तों कह सकते हैं एक्स प्लस का वन बाई एक्स का होल क्यूब, यही तो कह सकते हैं कि नहीं कह सकते हैं, है ना। ए प्लस बी का होल क्यूब होता क्या है, ए क्यूब यानी x cube plus B cube यानी one by x cube, A cube plus B cube plus three A B यानी थ्री गुणे एक्स गुणे का वन बाई का एक्स, ब्रैकेट में एक्स प्लस का वन बाई एक्स हो गया, ठीक है ना। अब देखिए दोस्तों क्या करेंगे, x plus one by x का वैल्यू दी गई छः, तो यहाँ पर मैं इसका क्यूब कर लूंगा छः, यहाँ पर एक्स क्यूब प्लस का वन बाई एक्स क्यूब, इसमें कुछ नहीं करेंगे क्योंकि इसी का मान बताना है, प्लस यहाँ पर दोस्तों एक्स से एक्स कैंसिल, तीन एक कम हो गया तीन, और ब्रैकेट के अंदर हम कितना रखेंगे, x plus one by x का मान दिया गया छः, तो हम छः रख लेंगे, ठीक है ना। छः का क्यूब छः चाह के छत्तीस, छक्का कितना होता है दो सौ सोलह होता है, फिर एक बार करके देख लेते हैं भाई, छः चार छत्तीस, छः त्रिक अट्ठारह, उन्नीस बीस इक्कीस, दो सौ सोलह, छः का क्यूब हो गया दोस्तों मेरा दो सौ सोलह बराबर, इस तरफ हो गया एक्स क्यूब प्लस का वन बाई एक्स क्यूब, ये हो गया छः त्रिक अट्ठारह प्लस के हो गया अट्ठारह, इसका मान बताना, ये प्लस का अट्ठारह इधर आएगा माइनस के अट्ठारह, तो ये हो जाएगा दो सौ सोलह माइनस के अट्ठारह बराबर का आपका बच गया एक्स क्यूब प्लस का वन बाई एक्स क्यूब। यहाँ घटाएंगे सोलह, सोलह में से आठ जाएगा तो आठ बच गया, यहाँ दस, दस में से एक गया तो भैया नौ बच गया, एक सौ अट्ठानबे कितना आ गया, एक सौ अट्ठानबे आ गया इस क्वेश्चन का सही जवाब, यानी इसका मान आ गया कितना, x cube plus one by x cube का वन नाइन एट, एक सौ अट्ठानबे। नोट कर लीजिए। फिर सेवन नंबर क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, सेवन नंबर क्वेश्चन पे बढ़ेंगे, ठीक है ना, नोट कर लीजिए भाई। फिर अगले नंबर क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। चलिए फिर और सात नंबर क्वेश्चन देखेंगे, क्या कह रहा क्वेश्चन, उसको लगाने का प्रयास करेंगे। सेवन नंबर क्वेश्चन को देखिए, सेवन नंबर क्वेश्चन मेरा क्या कह रहा है, सेवन नंबर क्वेश्चन तो कह रहा है नौ पॉइंट नौ का स्क्वायर को सर्वसमिका से हल करो, को सर्वसमिका से हल करो, सर्वसमिका से हल करो। चलो भाई बताओ, नौ पॉइंट नौ का होल स्क्वायर को सर्वसमिका से हल करो। तो दोस्तों हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं आपको पता है। हम नौ पॉइंट नौ को क्या कह सकते हैं, हम इसको दस माइनस दशमलव एक का होल स्क्वायर नहीं कह सकते हैं, बोलो।
दस माइनस दशमलव एक का हो, सॉरी हो स्क्वायर होल स्क्वायर नहीं कह सकते हैं, कह सकते हैं। और दशमलव एक को मैं क्या कह सकता हूँ, जरा बात समझना। अगर दशमलव एक लिखा है इसको क्या कह सकता हूँ, इसके नीचे बटे एक मानूंगा, दशमलव हटाऊंगा जीरो, कहने का मतलब एक बटे दस कह सकता हूँ कि नहीं कह सकता हूँ, दशमलव एक को एक बटे दस कह सकता हूँ बस। तो जहां पर दशमलव एक लिखा है हम दशमलव में इसकी कैलकुलेशन बाद में करेंगे, पहले तो मैं इसको दस माइनस एक बटे दस का होल स्क्वायर कह सकता हूँ कि नहीं कह सकता हूँ, दस माइनस एक बटे दस का होल स्क्वायर कह सकता हूँ। तो ये a plus A minus B का होल स्क्वायर कहने का मतलब सबसे पहले ए का स्क्वायर, दस का स्क्वायर, फिर बी का स्क्वायर प्लस का वन बाई दस का स्क्वायर हो जाएगा, यही तो हो जाएगा ना। उसके बाद दोस्तों माइनस का क्या आता है टू ए बी, तो दो गुणे दस और गुणे क्या हो गया मेरा वन बाई टेन, यही हो गया ना, वन बाई टेन हो गया। अब देखिए दोस्तों क्या करेंगे, अब हमको इसका मान बताना, दस का स्क्वायर होता है सौ प्लस का दस का यानी एक का स्क्वायर हो गया एक और दस का स्क्वायर हो गया आपका सौ, दस का स्क्वायर हो गया सौ और माइनस का दस दूनी बीस, बीस एक कम कितना हो गया बीस बटे का हो गया दस, यानी इसको काटेंगे तो सिंपल क्या आ जाएगा दो आ जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए मैं इसको भाग कर लूंगा, अगर दोस्तों मैं इसको भाग करूंगा तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हंड्रेड प्लस का दशमलव दो अंक पहले आ जाएगा, यानी दशमलव का जीरो एक आ जाएगा जब मैं एक को सौ से भाग करूंगा, माइनस के हो जाएगा दो। अगर मैं सौ में दशमलव जीरो एक जोड़ लूंगा तो मेरा क्या आ जाएगा सौ दशमलव जीरो एक माइनस के दो, तो हम इसको जोड़ेंगे तो आ जाएगा अट्ठानबे दशमलव जीरो एक। इस क्वेश्चन का सही जवाब नोट कर लीजिए, अट्ठानबे दशमलव जीरो एक क्या आ जाएगा, इस क्वेश्चन का सही जवाब आ जाएगा। नोट कर सकते हो भैया, कोई डाउट है तो आप लोग क्लियर कर सकते हो। कितना आ गया है मेरा, वो मेरा आ गया भैया अट्ठानबे दशमलव जीरो एक, अट्ठानबे दशमलव जीरो एक, क्लियर ना। चलिए फिर नेक्स्ट पे पहुंचते हैं, नेक्स्ट पे पहुंचते हैं, आठ नंबर क्वेश्चन पे पहुंचेंगे और देखेंगे मेरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, उसको लगाने का हम लोग प्रयास करेंगे। क्लियर, ओके। देखिए अब आठ नंबर दोस्तों मेरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो ये मेरी एकदम सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है ना, सिंपल क्वेश्चन है। क्वेश्चन दोस्तों मेरा कहा गया है आठ माइनस ब्रैकेट के अंदर है तीन गुणे का छः भागे का है आपका दो, ये ब्रैकेट बंद और प्लस का है तीन। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, इसको तुरंत सॉल्व कर दीजिए। आठ माइनस तीन गुणे छः भागे का दो प्लस का तीन, ठीक है ना। तो देखिए पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे क्योंकि बोर्ड मास रूल लगेगा, तो ब्रैकेट में भाग है तो दो तीन छः, कहने का मतलब ब्रैकेट में बचा तीन गुणे का तीन, दो का छः से भाग किए प्लस का हो गया मेरा थ्री, तो यहाँ पर हो जाएगा आठ माइनस के तीन त्रिक का नौ, ये नौ और प्लस का हो गया तीन। अब क्या करेंगे, प्लस प्लस वालों को जोड़ लेंगे। याद रखना यहाँ पर बहुत ज़्यादा गलती होती है, लोग क्या करते हैं कि इसको और इसको जोड़ देते हैं, इसको और इसको जोड़ देते हैं, जो कि गलत है। हमेशा प्लस प्लस वाले जुड़ते हैं, और मैंने बताया था जहाँ पर कोई चिन्ह नहीं वहाँ प्लस को, तो यानी हम इसको और इसको जोड़ेंगे भैया, आठ तीन हो जाएगा बारह, बारह माइनस के नौ करेंगे तो कितना आ जाएगा नौ तीन बारह, तीन होगा ये मेरे क्वेश्चन का सही जवाब, तीन होगा मेरे क्वेश्चन का सही जवाब, ठीक है ना। नौ तीन बारह, बारह में से आठ घटाते तब माइनस का तीन आता, अगर आप इसको पहले जोड़ लेते इसमें से आठ घटाते तब माइनस का तीन आता, लेकिन माइनस का तीन नहीं आएगा, यहाँ पर तीन आएगा, याद रखना, ठीक है ना। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ेंगे और देखेंगे क्वेश्चन क्या कह रहा है, उसको लगाने का हम लोग प्रयास भी करेंगे। चलिए अब दोस्तों आ गए अपने नौ नंबर क्वेश्चन पे। नौ नंबर क्वेश्चन पे आ चुके हैं हम अपने, और क्वेश्चन क्या कह रहा है वो देखिए। क्वेश्चन कह रहा है नौ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है नौ नंबर, एक समकोण त्रिभुज जिसकी कर्ण भुजा 25 सेंटीमीटर, एक समकोण त्रिभुज, एक समकोण त्रिभुज जिसकी जिसकी कर्ण भुजा, कर्ण भुजा जिसकी कर्ण भुजा 25 मीटर है, 25 मीटर तथा 25 मीटर तथा ऊंचाई 24 मीटर है, ऊंचाई 24 मीटर है, ऊंचाई 24 मीटर है। तो क्वेश्चन दोस्तों कहा गया त्रिभुज का क्षेत्रफल बताओ, त्रिभुज का क्षेत्रफल बताओ। लगाइए क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं, ठीक है ना। लगाइए क्वेश्चन भैया, क्या कह रहा है क्वेश्चन, उसकी भावनाएं क्या कह रही हैं, आप लोग फटाफट से उस क्वेश्चन को लगा के बता दीजिए, फटाफट से भाई इस क्वेश्चन को बता दीजिए कितना आ जाएगा इसका राइट आंसर। चलिए भाई वेरी गुड, ठीक है ना। देखिए हम क्या कर सकते हैं, अगर मैं इस क्वेश्चन को लगाऊंगा तो पता है समकोण त्रिभुज है, हम अगर इसको डायग्राम में कन्वर्ट करूंगा, ये मैंने इसको एक चित्र में कन्वर्ट कर लिया, मैंने नाम रख दिया ए बी और सी, ठीक है ना, ए बी और सी। हमको पता है नब्बे अंश के ठीक सामने की भुजा कर्ण होती है, तो ये भुजा कर्ण, कर्ण की लंबाई दी गई है पच्चीस मीटर। उसके बाद ऊंचाई, तो ऊंचाई ये होगी ना, मैंने बताया था लंब का मतलब ऊंचाई होता है, तो लंब कितना है भैया चौबीस, यानी ये हो गया चौबीस। और आधार हमको दोस्तों पता नहीं है, आधार हम क्यों पता करेंगे तो देखो, क्योंकि समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, वन बाई टू गुणे आधार गुणे ऊंचाई, यही तो होता है, गुणे आधार गुणे ऊंचाई, ये होता है तुम्हारे समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल।
तो आधार तो दोस्तों इसमें पता नहीं है। आधार पता करने के लिए हम क्या लगाएंगे, पाइथागोरस प्रमेय। क्या होता है मेरा, कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस का आधार स्क्वायर, लंब स्क्वायर प्लस का आधार स्क्वायर, यही तो होता है ना पाइथागोरस प्रमेय। कर्ण है तुम्हारी 25 और 25 का वर्ग कर लेंगे हम लोग, बराबर लंब है 24, 24 का वर्ग कर लेंगे। तो अगर मैं इसको माइनस कर दूंगा तो हमें आधार पता चल जाएगा। 25 का वर्ग होता है 625 माइनस 24 का वर्ग होता है 576, बराबर उस तरफ बच गया दोस्तों मेरा आधार का वर्ग, ठीक है ना। घटाएंगे ये हो जाएगा 9 11 में से 4 गया तो 7 गया 4 बचा 49। ये करड़ी हटाएंगे, आधार हटाएंगे तो करड़ी वर्ग में हटाएंगे घात को तो करड़ी में आ जाएगा, यानी आधार बराबर आ गया आपका उनचास, उनचास का मतलब 7, आधार आ गया 7, यानी इसकी लंबाई आ गई 7। बस आधार पता है तो सब कुछ पता चल गया। वन बाई टू आधार 7 गुणे ऊंचाई कितनी है भैया, ऊंचाई है आपकी 24, तो ये हो गया 24। काटेंगे 2 से तो 12 बार में चला जाएगा और बारह सत्ते होता है 84 वर्ग मीटर। 84 वर्ग मीटर आपके क्वेश्चन का सही जवाब है दोस्तों, नोट कर लीजिए। 84 वर्ग मीटर आपके क्वेश्चन का सही जवाब है, नोट कर सकते हो। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं फिर, ठीक है ना, नोट कर सकते हो। फिर अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। कोई दिक्कत है भाई यहाँ तक किसी भी साथी को? आसानी से समझ में आ गया ना? चलिए फिर बढ़ते हैं 10 नंबर क्वेश्चन पे। 10 नंबर क्वेश्चन पे बढ़ते हैं और देखते हैं 10 नंबर क्वेश्चन मेरा क्या कह रहा है। देखिए, अगर समकोण त्रिभुज कहा गया है और उसमें आधार और ऊंचाई दे दी गई है तो आपको कर्ण निकालने की ज़रूरत नहीं है। वो तो मैंने आपको 2-3 क्वेश्चनों में ऐसे ही समझा दिया है, लेकिन जब आधार और ऊंचाई पता होती है तो कर्ण निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है ना। चलिए फिर देखिए 10 नंबर दोस्तों मेरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो क्वेश्चन कह रहा है 10 नंबर चौबीस बहत्तर एक सौ चौवालीस, चौबीस बहत्तर एक सौ चौवालीस का एलसीएम और एचसीएफ, एलसीएम और एचसीएफ गुणनखंड विधि से निकालो, गुणनखंड विधि से निकालो। चलो भैया बताओ, विधि से निकालो, गुणनखंड विधि से निकालना है आपको क्या, चौबीस बहत्तर और एक सौ चौवालीस का एलसीएम, एक सौ चौवालीस का क्या निकालना दोस्तों, एलसीएम निकालना है, ठीक है। अब देखिए मैं इसको क्या, क्या, क्या कह सकता हूँ। सबसे पहले दोस्तों मैं 24, इन सबके अलग अलग गुणनखंड कर लेते हैं, 24, फिर हो जाएगा मेरा 72, उसके बाद हो जाएगा मेरा 144। मैं 24 को क्या कह सकता हूँ, दो दूनी चार, चार और दूनी आठ, आठ त्रिक हो गया 24, यानी इसको क्या कह सकता हूँ, दो की पावर तीन, दो की पावर तीन और गुणे का क्या हो जाएगा 3। कोई दिक्कत भाई यहाँ तक? मैं 72 को क्या कह सकता हूँ, दो दूनी चार दूनी आठ उन्नीस सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस हो गया दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह और सोलह हो गया आठ चौके बत्तीस होता है, ठीक है ना, आठ दूनी सोलह। देखिए अगर ऐसे दोस्तों आपको प्रॉब्लम होती है, हमें भी भैया कभी कभी प्रॉब्लम हो जाती है, तो हम इसको थोड़ा सा शॉर्ट कर सकते हैं, यानी मैं बहत्तर को ऐसे कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ, तब तो पता चल जाएगा। यानी हो जाएगा छत्तीस दुन्ना बहत्तर, अट्ठारह दुन्ना छत्तीस, दो नौ हो गया अट्ठारह, तीन त्रिक्का हो गया नौ और तीन एक कम हो गया तीन, यानी दो तीन बार और तीन दो बार, दो तीन बार और तीन आ जाएगा मेरा दो बार, ठीक है ना। दो दूनी चार दूनी आठ त्रिक चौबीस, चौबीस तिया बहत्तर, एक सौ चौवालीस को क्या कह सकते हैं दोस्तों। अब इसी तरह हम एक सौ चौवालीस को भी काट सकते हैं, है ना, बिल्कुल अगर हमको दिक्कत लग रही। दो सत्ती चौदह, दो दूनी चार, यानी दो बढ़ गए यहाँ पर तो दो आ जाएगा चार बार, यानी हो जाएगा एक दो तीन चार और तीन आ जाएगा आपका दो बार में, ठीक है ना, तीन क्या आ जाएगा आपका दो बार में आ जाएगा। अब देखिए हम एक बार चेक कर लेते हैं, यहाँ पर दोस्तों कितना आ रहा है, दो की पावर तीन और गुणे तीन की पावर दो बराबर, यहाँ पर दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह तीन अड़तालीस और अड़तालीस तीन होता है और चार तीन बारह, आठ तीन चौबीस, एक सौ चौवालीस, यानी दो की पावर हो गई चार और गुणे तीन की पावर हो गई दो। अब हमको बताना दोस्तों एलसीएम, क्या बताना एलसीएम, और फिर बताना एचसीएफ। मैंने एलसीएम बताया था क्या होता है, एलसीएम में बड़ी घात लेते हैं हमेशा, हमेशा एलसीएम में बड़ी घात लेते हैं। तो यहाँ पर दो की घात तीन, यहाँ पर दो की घात तीन, यहाँ पर दो की घात चार, तो दो की घात कितनी लेंगे, चार लेंगे दो की घात गुणे, यहाँ पर तीन की घात दो, यहाँ पर तीन की घात दो, यहाँ पर तीन की घात एक, तो तीन की घात कितना लेंगे, दो लेंगे। और इसका जब मल्टीप्लाई कराएंगे दो की घात आठ का मतलब दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह और गुणे तीन त्रिक्का नौ, सोलह नवैया एक सौ चौवालीस, यानी एलसीएम कितना आ गया एक सौ चौवालीस आ गया, एलसीएम एक सौ चौवालीस। एचसीएफ की बात करें तो सबसे छोटी घात लेते हैं, सबसे छोटी घात दो की क्या है, दो की घात तीन, तो दो की घात तीन सबसे छोटी हो जाएगी भैया, और गुणे तीन की घात सबसे छोटी एक हो जाएगी। तो कहने का मतलब दो दूनी चार दूनी आठ, क्या हो जाएगा आठ, ये हो जाएगा मेरा भैया आठ, ठीक है ना। तो आठ और गुणे का तीन बराबर का चौबीस, एच सी एफ मेरा आ गया चौबीस और एल सी एम मेरा आ गया एक सौ चौवालीस। इसी क्वेश्चन का राइट आंसर है, नोट कर लीजिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है भाई, नोट कर सकते हो, ठीक है ना, नोट कर लीजिए, इस क्वेश्चन का एकदम सही जवाब हो जाएगा। कोई दिक्कत तो नहीं भाई, यहाँ तक, यहाँ तक क्लियर समझ में आ गया ना। चलिए फिर भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे और उसको लगाएंगे।
अगला जो होगा दोस्तों वो मेरा होगा ग्यारह नंबर क्वेश्चन। अगला होगा मेरा ग्यारह नंबर क्वेश्चन। देखिए बिल्कुल बेसिक फंडा से आपको बता रहा हूँ। अगर आपने दोस्तों हमारी क्लासों को अटेंड किया है शुरुआत से तो आपको ये सब कुछ समझ में आ रहा होगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन मेरा क्या कह रहा है, तो कह रहा है दस दशमलव पाँच का होल स्क्वायर, दस दशमलव पाँच का होल स्क्वायर को सर्वसमिका से लगाओ, को सर्वसमिका से लगाओ, लगाओ भैया सर्वसमिका से लगाओ। मैंने बताया था जो दशमलव में दिया होता है उसको अगर आपने दोस्तों क्या किया, उसको अगर आपने भिन्न में कन्वर्ट कर लिया तो लगा सकते हो। देखिए दशमलव पाँच को मैं क्या एक बटे दो भी तो कह सकता हूँ, यानी मैं इसको क्या कह सकता हूँ, दस प्लस का एक बटे दो का होल स्क्वायर कह सकता हूँ कि नहीं कह सकता हूँ, क्योंकि दशमलव पाँच का मतलब भी आधा, एक बटे दो का मतलब भी आधा। दशमलव पाँच में कैलकुलेशन में थोड़ा सा डिफरेंस यानी हार्ड हो सकती, लेकिन यहाँ से आसानी हो सकती। ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ए स्क्वायर यानी दस का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर यानी वन बाई टू का स्क्वायर और प्लस का टू ए बी यानी दो गुणे दस गुणे का वन बाई टू, यही तो होता है ना। सॉल्व करेंगे, दस का वर्ग होता है दोस्तों सौ प्लस एक का वर्ग होता है एक और दो का वर्ग होता है मेरा चार, प्लस का यहाँ कितना हो जाएगा दस दूनी बीस, बीस एक कम बीस, बीस बटे में हो जाएगा दो, काटेंगे तो दस चला जाएगा। अब देखिए सौ हो गया वर्ग, ये हो गया सौ। अब हमको चूंकि यहाँ पर दशमलव में बताना है तो हम इसको सीधा भाग कर देंगे, यानी दशमलव लगाएंगे तो यहाँ पर जीरो बढ़ाएंगे, चार दूनी होता है आठ, चार दूनी हो गया आठ, कितना बच गया भैया दो बच गया, चार पंचे हो गया बीस, प्लस के हो गया दस, एक सौ दस, तो कितना आ जाएगा एक सौ दस दशमलव दो पाँच मेरे क्वेश्चन का सही जवाब होगा दोस्तों। एक सौ दस दशमलव दो पाँच मेरे क्वेश्चन का सही जवाब होगा। नोट कर लीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंचते हैं, नोट कर सकते हो, फिर अगले क्वेश्चन पे पहुंचते हैं, ठीक है ना, अगले क्वेश्चन पे पहुंचते हैं, फटाफट से भाई नोट कर लीजिए, ठीक है ना, वेरी गुड। एक सौ दस दशमलव दो पाँच आया मेरे क्वेश्चन का सही जवाब। अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर क्वेश्चन को देखिए भाई। देखिए उसमें अगर आपको अगर आपको इसको दशमलव से लग रहा है, अगर आपको दशमलव वाला आसान लग रहा है तो आप दशमलव से लगाइए, कोई दिक्कत की बात नहीं। जरूरी नहीं आप यहाँ पर कि आप यहाँ पर भिन्न में ही रखिए, भिन्न में जरूरी नहीं होता है, लेकिन अगर आपको आसान नहीं लग रहा है तो दोस्तों आप इसको भिन्न में लगा सकते हो, ठीक है ना, तो आप इसको भिन्न में लगा सकते हो। देखिए अगला क्वेश्चन मेरा है x plus two y plus three z, बारह नंबर क्वेश्चन, बारह नंबर क्वेश्चन है एक्स प्लस का टू वाई प्लस का थ्री जेड का होल स्क्वायर। इसको बताइए, इसको बताइए भाई कितना आंसर आ जाएगा, इसको बता दीजिए फटाफट से, कितना आंसर आएगा इस क्वेश्चन में, ठीक है ना, कितना आंसर आएगा इस क्वेश्चन में जल्दी से बताइए। बहुत अच्छे, चलिए ठीक है ना। देखिए मैंने आपको एक दोस्तों फार्मूला एक दिन बताया था, क्या बताया था फार्मूला, मैंने बताया था a plus B plus C का होल स्क्वायर बराबर होता क्या है, A square plus B square plus C square plus two A B plus का टू बी सी और प्लस का टू सी ए। इसी फार्मूले से लगाइए, क्योंकि मैंने बताया जब तीन पद तीनों पद की घात दो तो यही फार्मूला लगेगा। ए स्क्वायर, ए है मेरा एक्स तो एक्स का square plus B square, B है मेरा टू वाई तो ये हो जाएगा टू वाई का square plus C square, C है मेरा थ्री जेड तो ये हो जाएगा थ्री जेड का square plus two A B, दो गुणे एक्स गुणे का टू वाई और प्लस का है टू बी सी, यानी दो गुणे टू वाई प्लस का थ्री जेड, टू वाई और गुणे का हमारा क्या हो जाएगा, मैं यहाँ से फिर से बताता हूँ, टू ए बी, दो गुणे टू वाई और गुणे का क्या हो जाएगा थ्री जेड और प्लस का दोस्तों होता क्या है मेरा प्लस का टू सी ए, तो दो गुणे थ्री जेड हो जाएगा और गुणे का एक्स हो जाएगा। इसको सॉल्व कर लीजिए, एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर होता है, ठीक है ना, एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर चार, वाई का वाई स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ, जेड का जेड स्क्वायर प्लस का दो का एक्स से करेंगे टू एक्स, टू एक्स और दो दो फोर एक्स वाई, ये हो गया फोर एक्स वाई प्लस का दो का दो से करेंगे तो दो चार वाई और चार वाई का तीन जेड से करेंगे तो चार तीन बारह वाई जेड, बारह वाई जेड प्लस का अगर यहाँ पर तीन दूनी छः, छः एक्स या छः जेड एक्स, देखिए कुछ जुड़ या घट रहा है, नहीं घट रहा है, जुड़ या घट नहीं रहा है तो यही हो जाएगा मेरे क्वेश्चन का सही जवाब। नोट कर सकते हो, एक्स स्क्वायर प्लस का फोर वाई स्क्वायर प्लस का नाइन जेड स्क्वायर प्लस का फोर एक्स वाई प्लस का बारह वाई जेड प्लस का सिक्स जेड एक्स मेरे क्वेश्चन का सही जवाब है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन पहुंचेंगे तेरह नंबर क्वेश्चन पे, फटाफट से भाई नोट कर लीजिए इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हमारा क्या कह रहा है और उसको लगाने का हम लोग प्रयास करेंगे, ठीक है ना। चलिए भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं और उसको लगाते हैं। अगला होगा मेरा दोस्तों, वो होगा तेरह नंबर क्वेश्चन, वो होगा मेरा तेरह नंबर क्वेश्चन। तेरह नंबर क्वेश्चन देखते हैं और उसको सॉल्व करते हैं।
तेरह नंबर क्वेश्चन मेरा क्या कहा गया है, तो कहा गया थ्री एक्स बटे का फोर, थ्री एक्स बटे का फोर और प्लस का एक्स बटे का सिक्स, एक्स बटे का सिक्स बराबर का बाईस। इसको हल करना है, इसको हल करना। तो ये तो भैया समीकरण है, है ना, समीकरण है, इसको हल करेंगे तो कहने का मतलब चार और छः का लासा लेंगे, चार छः का लासा हो जाएगा बारह, ये मैंने ले लिया बारह लासा, चार तिया बारह और तीन त्रिक का नौ एक्स, यही तो ना, चार तिया बारह और तीन त्रिक का नौ एक्स प्लस का छः दुन्नी बारह और दो एक्स हो गया, बराबर का हो गया बाईस, ठीक है ना। ऊपर जोड़ेंगे तो नौ दो हो गया ग्यारह एक्स बराबर का हो गया बाईस, और गुणे ये बटे में था उस तरफ पहुंच गया, गुणे में हो गया बारह, ये ग्यारह गुणे में उस तरफ जाएगा बटे में, यानी एक्स बराबर बाईस गुणे का बारह और बटे का ग्यारह, ग्यारह से काटेंगे दो बार में, ग्यारह दुन्ना बाईस और बारह दुन्ना चौबीस, एक्स बराबर चौबीस आ गया, एक्स बराबर चौबीस आ गया। अब अगर दोस्तों आप अपने उत्तर की जांच करना चाहते हो तो इस चौबीस का मान उठा के इसमें रख देना, बाईस बराबर बाईस आ जाएगा, ठीक है ना। वो कर लेना आप लोग खुद से, क्योंकि क्वेश्चन ये नहीं कह रहा था कि आप उत्तर की जांच करिए। अगर आप नहीं संतुष्ट हो अपने आंसर से तो दोस्तों आप उत्तर की जांच भी कर सकते हो। एक्स बराबर चौबीस आया, इसका मान उठा के यहाँ पर रख देना, एल एच एस बराबर आर एच एस आ जाएगा, ठीक है ना। चलिए बढ़ते हैं फिर चौदह नंबर क्वेश्चन पे। चौदह नंबर क्वेश्चन पे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है, उसको लगाने का भी हम लोग प्रयास करेंगे, ठीक है ना। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला दोस्तों मेरा क्वेश्चन हो जाएगा चौदह नंबर। चौदह नंबर क्वेश्चन मेरा हो जाएगा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, ये चौदह नंबर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चौदह नंबर क्वेश्चन कहा गया, एक वर्गाकार खेत की भुजा, एक वर्गाकार खेत की भुजा, वर्गाकार खेत की भुजा, एक वर्गाकार खेत की भुजा हमको दी गई है, कितनी दी गई है, तो दी गई है थ्री एक्स प्लस का सत्रह, थ्री एक्स प्लस का सत्रह मीटर, थ्री एक्स प्लस का सत्रह मीटर। खेत का क्षेत्रफल ज्ञात करो, खेत का क्षेत्रफल बताओ, खेत का क्षेत्रफल बताओ, ठीक है ना, खेत का क्षेत्रफल बताओ, जबकि x बराबर माइनस तीन, जबकि x बराबर माइनस के तीन, x बराबर माइनस के तीन हो। चलिए फिर लगाइए क्वेश्चन को, ठीक है ना, लगाइए भैया क्वेश्चन को, क्या कह रहा है क्वेश्चन को उसको समझिए और बताइए क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा फटाफट से बताना है।
ठीक है ना। देखिए वर्गाकार कोई एक भुजा, एक खेत है, यानी ये कोई एक वर्गाकार क्या हो जाएगा, खेत हो जाएगा। एक सेकंड रुकना, मैं मार्कर थोड़ा सा चेंज कर लूँ। चलिए फिर, ठीक है ना, ये मैंने मान लिया एक वर्गाकार क्या हो जाएगा मेरा, एक खेत हो जाएगा। ये वर्गाकार, ये आयत नहीं वर्गाकार, ये वर्गाकार मेरा खेत है, ठीक है ना, छोटा सा बनाया हूँ। इसकी एक भुजा दी गई है और उसका क्षेत्रफल पूछा है, जबकि कहा x बराबर माइनस तीन हो। तो वर्ग का क्षेत्रफल दोस्तों होता क्या है, आपको पता होगा, मैंने कई बार बताया है। वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है भुजा स्क्वायर, ठीक है ना, भुजा स्क्वायर। करिए सिंपल से पहले आप लोग भुजा को ज्ञात कर लीजिए तो ज़्यादा आसानी रहेगी, ठीक है ना। आप यहाँ पर क्या करिए, भुजा को ज्ञात कर लीजिए। तो भुजा को ज्ञात करेंगे थ्री एक्स प्लस का सत्रह, भुजा कितनी है भैया, इस भुजा है आपकी थ्री एक्स प्लस का सत्रह। अब तो इसमें आप x बराबर माइनस के तीन रखने पर, x बराबर माइनस के तीन रखोगे तो भुजा पता चल जाएगी, बस उसका वर्ग कर लेंगे। यहाँ हो जाएगा थ्री गुणे, ये हो जाएगा माइनस के तीन और प्लस का सत्रह, तीन त्रिक्का हो गया नौ, माइनस के नौ और प्लस का सत्रह, तो आठ आ जाएगा, आठ मीटर, आठ मीटर आ जाएगा। यानी वर्ग की भुजा आ गई आठ मीटर। क्षेत्रफल पूछा था तो क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर, यही तो होता है ना, भुजा स्क्वायर। यानी आठ का स्क्वायर करेंगे तो आठ का स्क्वायर होता है चौंसठ वर्ग मीटर। मेरे क्वेश्चन का सही जवाब चौंसठ वर्ग मीटर। मेरे क्वेश्चन का क्या हो जाएगा दोस्तों, एकदम सही जवाब हो जाएगा चौंसठ वर्ग मीटर, ठीक है ना। चौंसठ वर्ग मीटर मेरे क्वेश्चन का सही जवाब होगा दोस्तों, ठीक है, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंचेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो होगा वो आज का लास्ट नंबर क्वेश्चन होगा, आज का लास्ट नंबर क्वेश्चन होगा, ठीक है ना। टोटल मैं आपको पंद्रह क्वेश्चन कराऊं। देखिए भाई, आप ये कहते हो कि सर मॉडल पेपर है तो आप टोटल अट्ठारह क्वेश्चन कराओ, आप लोग ये कहते हो अट्ठारह क्वेश्चन कराओ, लेकिन एक बात समझो दोस्तों, पांच क्वेश्चन जो आपके बहुविकल्पी आते हैं वो तो आपको खुद से करना है ना, उसमें कोई दिक्कत नहीं, सब बेसिक बातें पूछी जाती है, यही कंसेप्ट रहता। तो अगर अट्ठारह नहीं हो पाते किसी वीडियो में तो दिक्कत मत लिया करो भाई। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मैं यहाँ पर कराता हूँ जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन पेपर में नहीं आएंगे हमें भी पता है, लेकिन इस टाइप के क्वेश्चन पेपर में जरूर आते, ये भी आ सकते हैं, ठीक है ना, केवल यूनिट बदल सकता है। आज का लास्ट नंबर क्वेश्चन हो जाएगा। कहा गया एक वृत्त की त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर है, एक वृत्त की त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर है, वृत्त की त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर है, इक्कीस सेंटीमीटर है। और क्वेश्चन कहा गया वृत्त का क्षेत्रफल बताओ, वृत्त का क्षेत्रफल बताओ, एरिया ऑफ सर्किल आपको बताना है, वृत्त का क्षेत्रफल बताओ। ये क्वेश्चन भैया बताओ। एक वृत्त की त्रिज्या 21 सेंटीमीटर है, वृत्त का क्षेत्रफल आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन को हम कैसे लगा सकते हैं, हमको पता है कि ये होता है मेरे एक सर्किल, ये मैंने मान लिया मेरा है एक सर्किल। ये सेंटर से लेकर एक तरफ की दूरी को रेडियस यानी कि त्रिज्या कहते हैं। इसकी वैल्यू पता है 21 सेंटीमीटर या 21। हमसे पूरा एरिया पूछा गया है। तो वृत्त का दोस्तों एरिया होता क्या है, वृत्त का क्षेत्रफल होता क्या है, मैंने आपको सर्किल वाली क्लास में बताया था, पाई आर स्क्वायर। पाई आर का मान होता है बाईस बटे सात, आर कितना दिए गए रेडियस त्रिज्या 21, तो ये हो जाएगा 21 और गुणे का 21 यानी दो बार, सात त्रिक हो गया इक्कीस, इक्कीस तीन तिरसठ, बाईस मल्टीप्लाई का तिरसठ, ठीक है ना, मल्टीप्लाई करा सकते हो। तिरसठ का गुणा अगर बाईस से कराओगे तो दो तिया छः, दो छंग हो गया बारह, दो तिया हो गया छः, दो छंग हो गया बारह, यानी हो गया छः छः दो आठ, दो एक तीन, तेरह सौ छियासी। तेरह सौ छियासी आपके क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। तेरह सौ छियासी आपके क्वेश्चन का क्या हो जाएगा दोस्तों, सही जवाब हो जाएगा। तो आशा करते हैं आपको ये समझ में आया होगा, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। यही आशा के साथ आपकी वीडियो एंड करता हूँ। मिलेंगे कल एक नए सेशन के साथ, नए टॉपिक के साथ, नए मॉडल पेपर के साथ। और दिल में ये मत रखना दोस्तों कि टोटल 18 क्वेश्चन ही जरूरी हैं। मेन पॉइंट तो भैया अब 16 तो मैं 15-16 तो कराता ही कराता हूँ, अगर नहीं हो पाते तो दिक्कत मत लिया करो, क्योंकि दोस्तों जो वहाँ से बहुविकल्पी में आएंगे नॉर्मल से क्वेश्चन आ जाते हैं, यही आएंगे ज़्यादा से ज़्यादा तो यही आएंगे। काम आपको यही करना है तो यही पढ़ लीजिए, बहुविकल्पी पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। यही सब बहुविकल्पी फंस जाता है। तो मिलेंगे कल नए मॉडल पेपर के साथ, तब तक के लिए good night, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।